नमस्कार दोस्तों भाईयों बेहनों सज्जनों और शुप चिन्त को हा तो आज का वीडियो हिंदी में होगा बहुत सारे request मिले मुझे हिंदी में एक वीडियो करने के लिए तो अभी सोचा मैंने कि एक वीडियो निकाल ही देता वह बना लोग subscribe कर लेंगे मैरे चैनल से और जिन लोग को और मेरे ऐसे हिंदी वाले वीडियो पसंद है तो मैं अभी नितिन कश्यप जी के साथ एक वीडियो रेकॉर्ड करने वाला हूं सैटर्डे को शनिवार को तो वो वीडियो भी हिंदी में होगा क्योंकि उनके चैनल में मैजोरिटी जो लोग है ज्यादा तर हिंदी बोलने वाले हैं औ और वो वीडियो शायद वो अपने चैनल एस्ट्रो लाइफ सुत्रा सुत्रास पर अपलोड करेंगे यह आने वाले संडे को तो वो वीडियो में और आपको मिलेगा मेरा हिंदी तो मेरा हिंदी उतना अच्छा नहीं है मैं बोलने का कुशिश करूंगा जो भी इधर उदा चूख होगा तो उसे माफ किजिएगा नजर अंदास किजिएगा मेरे मेरा रिक्वेस्ट है यह ओके तो आज का टोपिक क्या है और हाँ शुरू करने से पहले अगर आप नए है और आपने मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जाके सब्सक्राइब कर ल वैल्यूज नहीं कर सकते हम इंटरनेशनल बैक ट्रांसफर भी नहीं कर सकते तो क्या करें हम तो वहां पर मैंने एक नया अप्शन दिया है कि आप बैंगलोर में जो डॉज़ बैंक है मेरा एकाउंट वहां पर आप transfer कर सकते है लक्षमी और उसका according आप मुझे फिर mail भेज के आप मैंसे consultation ले सकते तो एक बार चेक कीजेगा मेरा website तो एडिट किया है और कुछ नई चीजे भी डाली है मैंने और begin करने से पहले शुरू करने से पहले मैं हमेशा बोलता हूँ God is there with you all the time just look to him and he will be there पता ने इसको ओके तो आज का topic क्या है आज का topic मैं सोच रहा था हिंदी में क्या मुझे मुझे समझ में नहीं आता है क्या topic पर बोलो तो मैं सोच रहा था कि मैं इस चीज़ पर थोड़ा बात करता हूं कि अपनी अंदर की जो अच्छाई है उसको बरकरार कैसे रखे समझ है मतलब लोग क आप भले तो जग भला लेकिन कल्यूग में मेरा ही अनुभव है शायद आपका अनुभव लेकिन मेरा अपना व्यक्तिकत ये अनुभव है कि आप भले हो भी तो आपके आजू बाजू जो आपके लोग रहते वो आपको भला रहने नहीं देते बहुत बार मैंने देखा है जैसा मैं जब अपने इंजिनेरिंग की पढ़ाई कर रहा था, SRM University, Chennai में, South India में, 2010 में गया मैं, तो मैं मास खाता था उस टाइम, मीठ बहुत ज़्यादा खाता था, फिश उतना नहीं खाता था मैं, लेकिन मैं ड्रिंकिंग और स्मोकिंग नहीं करता था, मदिरापान, सिग्रेट फुक नहीं, इसा मैं नहीं करता था, लेकिन जैसे ही मैं वहाँ गया, वहाँ मेरे जितने दोस्त थे, सब लोग उसी के शिकार थे, तो सब लोग मेरे को खिशते रहते थे, अरे भाई तुम भी चलो, एक मार के आते, एक फुक के आते, तो समझ रहे, तो इसका मतलब यह है कि आप भले तो जग भला, लेकिन कभी कबार ये जग आपको भला नहीं रहने देता है, तो ऐसे स्थीती में क्या किया जाए, तो हम जब भी कुछ सोचने का प्रयत्न करते हैं, मेरे गुरु हमेशा कहते हैं कि हमें शास्त्र चक्षू डेवलोप करना चाहिए, शास्त्र चक्षू मतलब जब भी हम जिन्देगी में कुछ होता देखे, या कोई ऐसी घटना हमारे जिन्दगी में घटती है, जो अच्छी हो या बुरी हो, उसे हमें शास्त्रों से लिंग करके देखना चाहिए, मतलब हमें देखना चाहिए कि हमारे पुरातन शास्त्रों में ऐसा किसी और के साथ हुआ था, जो मेरे साथ हो रहा है, तो उस परिस्थिती में वो जो महापुरुष थे, उन्होंने कैसे उस परिस्थिती को, उसका सुझाओ कैसे निकाले वो लोग, उसमें कैसे वो अपने धरम और अपने अपने प्रिंसिपल्स जो है अपनी मर्यादा है उसको लांग के उनों उनोंने गलत चीजे नहीं की तो उसको शास्तर चक्षू कहते तो वो हमें अपने अंदर डेवलोब करना चाहिए शास्तर चक्षू तो जबी भी ऐसे परिस्थित यह आती है हमारे लाइफ में कि हम अच्छे रहना चाहते लेकिन कुछ लोग हम देखते हैं कि महावारत में तरह तरह के शर्यांत्र रचे गए दुर्योधन, शकुनी, दुशासन और कर्ण ये चारों ने तरह तरह के शर्यांत्र रचे और उनको ऐसा इतनी कठीन परिस्तितियों में उनको डाला लेकिन पांडव फिर भी एक साथ रहे, वो एकत्र रहे, कह उसका सिराइक इसको जाता है, हम कहने में कह सकते कि वो लोग बहुत अच्छे थे, वो बहुत धार्मिक थे, लेकिन उसका सबसे प्रमुक काराणिया है कि वो पांडव जो थे, पांच पांडव, उनमें दृपदी, कुन्ती आप सब इन सब को भी साथ में ले सकते, जब मै अभी मन्यू को ले सकते हैं, सब को ले सकते हैं, हिडिमबा को ले सकते हैं, घटोटकच को ले सकते हैं, उनका जो पूरा परिवार है, पांडवो का, उनके सारी संताने, जितने भी लोग हैं, सब को आप ले सकते हैं, उनकी सबसे विशेश बात क्या थी, जिसके कारण वो नहीं धार्मिक पैदा हुए थे वो धार्मिक रहे भी पूरा जीवन ऐसा इसा नहीं है कि वो शुरूात में बर दोग थे लेकिन बाद में अधर्म करना शुरू कर दियो लोगों ऐसा नहीं किया वो लोग धार्मिक थे बच्पन में पूरा जिंदगी और मारते दम तक उन्होंने कभी भी धर्म का त्याग नहीं किया वो क्यों हुआ क्या लगता है आपको कमेंट्स पर लिखिए आपको जो लग अक्तिशाली थी जैसे उनके पास ऐसे लोग थे भीश्म पितामा थे गुरु दौनाचारिय थे व्याजदेव थे तो ये सबी थे लेकिन उनकी सबसे प्रमुक चाहीती बात क्या थी यही कि वो क्रिश्न भगवान के बहुत बड़े भक्त थे सबसे बड़े तो इसके वज जबी भी कोई मुश्किल होता था वो लोग सीधा क्रिश्न भगवान के पास दोड़के चले जाते थे जैसे हम ये अक्षय पात्र का जो की जो लीला है उसमें हम देखते हैं कि जब दुरवासमुनी अपने साथ हजार शिश्यों के साथ आते हैं और धर्मराज युदिष् सब सोच में पढ़ जाते हैं कि साथ हजार शिश्यों कब हो जान हम कैसे बनाएंगे और दुरवासमुनी का जो शराप है ना वो उनके जुबान पर बैठा दाता था वो इसी प्रतिक्षा में रहते थे कि मैं शराप कब दूख इसको और जब दुरवासमुनी आपको फलित होगा है सक नहीं है उन्होंने बोल दिया मतलब हो रहा है वो फलित तो धर्मराज युदिश्टिर सोच में पढ़ गए कि आप कैसे करें साथ हजार शिश्यों का भुजन कैसे बनाया हम यह तो असंभव है तो फिर दुरवपदी की दिमाग में वह बात आई कि हमसे तो हो नहीं पाएगा है तो हम क्या करेंगे हम मैं वासुदिव कृष्ण के बारे में सोचती हूं और जैसे ही वो सोचने लगी कृष्ण के बारे में कृष्ण भगवान तुरंट वहां प्रकट हो गया तुरंट इंस्टेंटेनियस पॉंटेनियस और प्रकट होके और उससे देखना क्या होता है। तो उसमें केहते की को कोई कहता है कि उसमें चावल बना था, कोई कहता है उसमें खीर बना था। तो कृष्ण भगवान वो एक दने को खा गए। और उसी के साथ, वो शास्त्र में कहावा था ना यश्मिन तुष्टम जगत तुष्टम जब भगवान संतुष्ट तो सब संतुष्ट तो उसके बाद क्या हुआ उनके जितने भी शिश्य थे दुलास्मुनिगे सबको ऐसा लगा कि भरपेट भोजन किये हम लोग अभी हम लोग कुछ खा नहीं सकते हो तो उनको इतना डर ल लेंगे युदिष्टिर अर्जुन नकुल सैदे कुछ नहीं करेंगे वो तो समझ जाएंगे लेकिन भीम हमें नहीं छोड़ेंगे तो भीम के भाई से डर से दुर्वास्मुनिग और उनके सभी साथ हजार शिश्य वहां से पलायन कर लिए वह भाग गये वहां से से भधवान के पास दौड़ते थे हमेशा उनके पास भागते थे तो उसके वज़े से क्या होता था तो हमेशा धर्म के अंतरगत में रहता था मतलब वह कभी उनके पास Bundesregierung कि उनको यह लगे कि अभी अभर्म का सहारा लेना पड़ेगा क्योंकि माभार्त में एक वह जलोग भी आता है जहां पर यह कहते कि धरमो रक्षति-रक्षिता मतलब कि जब आप धर्म का अनुसरन करेंगे तो धर्म आप की रक्षा करेगा धर्मो रक्षति-रक्षिता धर्मा प्रोटेक्स one who protect who adheres to it तो इसका सबसे बड़ा उदाहरान हम देखते हैं इसका कौन है सबसे बड़ा उदाहरान ये सबसे बड़ा उदाहरान इसका दृपदी है वो स्वयम है क्योंकि वो एक बहुत जादा धार्मिक स्त्री थी उनके पांच पती थे फिर भी वो माभारत में जब आप भाग परानिया है जब वो आती है और वो आके दृपदी को पूछती है कि हम तो 16108 है हम एक आदमी को खुश नहीं रख पाते हैं आप अकेले 500 पांडबों को कैसे खुश रखती हूं तो दृपदी उसमें कहती है कि ने ऐसा खुश नहीं है मैं कोशिश करती हूं और कैसे तो हो उसके बाद सब को खिलाने के बाद मैं खाती हूं सब के सोने के बाद मैं सोती हूं तो इसा बहुत इसा करने के लिए बहुत तपस्या लगता है या तो एक पतनी का धरम है शास्तों में जो कहा गया एक बहु का धरम है वो पुरा परफेक्टली निभाती थी थी और वो तो खेर भौतिक स्तर पर है कि कोई अपने पति की सेवा करते है कोई अपने बच्चों की सेवा करते है कोई अपने सास्सासूर की सेवा करती है कोई बहु लेकिन इसके अतिरिक्त उसकी सबसे विशेश बात ये थी कि वह कृष्ण भगवान की बहुत बड़ी भक्त थी तो इसके दिमाग में एक ही इंसान रहता था वो है क्रिश्न भगवा तो इसके वज़े से जब उसका संकट काल आया हम सब जानते हैं कव आया वो जब तुशासन उसका साड़ी खीच रहा था तो उस टाइम भगवा ने आके उसको बचा लिया कैसे तो करके तो यही कहवत है कि धर्मो का अनुसरान करते हैं तो धर्म हमारी रक्षा करता है तो उसके वज़े से तो पांडवों का जो सबसे विशेज गुन था वो यह था कि वो हमेशा ही क्रिश्न भगवान के कहे पे चलते थे जैसा हम बार बार देखते हैं कि माभारत में भी जब दौनाचारिय के वद का समय आता है तो युद्धिस्टिर माराज हिच की चाहते है वो अर्धसत्य बोलने से की अच्वत्थामा मर गया है क्यूंकि वो धर्मराज है वो जूट कैसे बोले लेकिन उन्होंने फिर भी जूट बोला क्योंकि क्रिश्न भगवान ने बोला था इसलिए नहीं क्युंकि वो क्या था उस टाइम। उन्होंने पाँचाल सेना पे ब्रह्मास्तर का प्रयोग किया था उस टाइम। और जब दुरणचारी ने ये किया तो आखाश में उनके पिता महराज भाराद वाज मुनी श्रीमान भाराद वाज रिशी प्रकट हो गए। उन्होंने बोला कि बेटा बस करो बहुत हो गया है तुमने बहुत विनाश किया है आप अपने सस्तों का त्याग कर दो कोई कहता कि देवरा जिंदर भी प्रकट हुए थे लेकिन फिर भी उन्होंने किसी की बात नहीं सुनी वो विध्वन्स करते चले गए पांडव सेना का अधर्म उन्होंने वो बहुत बहुत बढ़ा अध्हम था लाखो करोल सेननी शहिद हो गए वह एक ही आस्तर का प्रयोक करने से पूरी सेन समाप्थ हो गए क्योंकि वो बहुत क्रोध में थे उएन दिन तो वो क्रोध में अपना अंकुष खो बैठे तो कृष्ण भागवा ने बोला कि ये ब्रामिन पागल हो गया है ये इस ब्रामिन को अभी मारना पड़ेगा साम दाम दंडभेद जो अधार्म के पत पे जो है उसको मारो अभी और क्योंकि वो भारद्वा जिशी के पुत्र थ थे तो कुरुक्षेत्र तो किया पूरे विश्व में कोई नहीं है जो उनको पराजित कर सके तो उनको हमें सब हम सब को पता है कृष्ण भागवान के अतिरिक्त कोई नहीं है जो उनको पराजित कर सके लेकिन कृष्ण भागवान ने तो पतिग्या ली थी कि हम चक्र नही गया भी यह जब तक जब तक यह वेक्ति है तब तक धर्म की स्थापना नहीं हो सकती तो इस वेक्ति को मारो कई से भी करके ड़सन्ट मैटर मैं कह रहा हूं बोलो जूट और मारो तो युदिश्टिर माराज ने वह अर्धसत्य बोल गया कि हां अस्वत्थमा मारा गया तो इ ना चाहते वेवी अगर वो खुद नहीं चाहते थे लेकिन जब कृष्ण भगवान ने बोला तो उन्होंने अपने नीजी व्यक्तिकत उनका जो निर्णाय है उसको साइड में रखा उसको उन्होंने नजर अंदास कर दी बट उन्होंने उसी पर ध्यान दिया जो भगवा आखिर में वनना तो यह संभव नहीं था तो यही हम देखते है कि कृष्ण भगवान समय समय पर कैसे अपने अपने चाहिते अपने भक्तों का कैसे रक्षन करते और इसके चलते धर्मराज युदिश्टिर को कभी ऐसा लगा नहीं कि आप हमें अधार्म करना चाहिए हमें पाप करना चाहिए हमें नीती के विरुद्ध जाके कोई ऐसा काम करना चाहिए जो शास्तों के सम्मत नहीं हो ऐसा हमें करना पड़े कभी युदिश्टि महाराज को कभी ऐसा नहीं लगा तो कहने का तात्पर यही है मेरा इस वीडियो में कि हम अच्छे हो सकते हैं लेकिन हमारे आजू-बजू के लोग कभी कबर हमें अच्छे नहीं रहने देते तो हमें क्या करना चाहिए बहुत ही सिंपल है बहुत सरल है कि हमें कृष्ण भगवान के जो कहानिया जो लिलाय है उनका शर्वन करना चाहिए उनके बारे में पढ़ना चाहिए जैसे गरंत हो गया श्रीमवथ भागवत हो गया माभारत हो गया रामायन हो गया मर्याधर पूर्श Thomas रामचंद्र भगवान उनका उनकी चूचो जो रामायन है वालमी की रामायन या राम चलीट्मन जो भी आपक को पसंद है पढ़ना तो वो सब हमें पढ़ना चाहिए अपने घर वालों के साथ बैठ के उनके बार में चर्चा करनी चाहिए घर में आके TV देखने से अच्छा है थोड़ा रामा इन पर चरचा कर लो समझाए ना क्योंकि जब संकत काल आएगा तो टीवी नहीं बचाएगा आपको जब संकत काल आएगा तो भगवान ही बचा सकते हमें वो तो हम सब को पताईे न कालिव्ग में तो कब बढ़ी मैं बचाते है तो नो कहने का वही मतलब है मैरा कि ये पूरे वीडियो में कि हम जैसे भी है अच्छे हो या बुरे हो उस अच्छाई को बढकारा रखने के लिए हमें भगवान के कहानियों का स्रवण करना पढ़ना चाहिए और जो उनके उन कहानियों के पत पे जो चल रहा है जो जैसे उनके भक्त हो गया या कोई सफान्ग प्रोग्राम हो गया जो हमारे गुरु है उनके पास जाके हमें उनसे समय time to time मिलते रहना चाहिए हफ्टे में एक बार हो गया Sunday या सैटटरडे हो दिख को शनिवार अविवार को जाके हमें मिलना चाहिए उनसे तो हमें उनसे जाके हमारे हमारी कठीनाई या जो है वो हमें प्रॉब्लेम्स उनसे शेर करना चाहिए और उनसे हमें सुझाव लेना चाहिए कि क्या करें इस ऐसी परिस्थिति में क्या करें हम ऐसी विकट स्थिति आ गई है उसमें क्या करें और अगर हम कोई समस्या है हमारे अंदर जैसा कोई ऐसी कोई है जो हम नहीं छोड़ पा रहा है जैसा हम शराब के अधीन हो गया या सीग्रेट हो गया या पोर्नोग्राफी देखने लगे या ऐसा कुछ हो गया तो हमें गुरुजरों के पास जाना चाहिए और उनसे सहायता लेनी हमें जाके अपना रिदय खोल देना चाहिए उनके सामने कि देखिए गुरुमाला जैसे ही से समस्या हो रही है हमारे साथ क्रिशन भागवान तो है नहीं हमारे सामने तो उनके जो प्रतीनी दिय है वही है तो हम उनके पास नहीं जाएंगे तो किन के पास जाएंगे तो अ अगर आप Christian है ये वीडियो देख रहा है तो आप जाएए अपने चर्च में जो आपके फादर है उनके पास जाएए ना Confession का वो होता है वो कीजिए जो भी है आपके धर्म के अनुसार जो भी नीती नियम बताए गया है न तो गुर्जानों से मिलिए सत्संग प्रोग्रम्स में जाएए तो वैसे ही कुछ हो सकता है तो वो जब हम करेंगे तो हम भगवान के वानी के साथ अपने जीवन को जोड़े रखेंगे तब तक और तब तक हमें ये ऐसास होता रहेगा कि हम भी धर्मराज युदिश्ट्री जैसा बिना पाप के रह सकते हैं इस दुनिया में वरना बहुत मुश्किल है आप अच्छे रहने का कुशिश करेंगे लेकिन लोग आपको रहने नहीं देंगे आप बोलेंगे कि मैं शराब नहीं पिऊंगा आपके दस लोग आ जाएंगे शराब पियो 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 तो कितना ना बोलेंगा तो हमें अंदर से ताकत चाहिए प्रेड़ना चाहिए कि गलत चीजों को ना करने के लिए और वो कब आएगा जब हम अच्छे लोगों से मिलेंगे सत्संग में जाएंगे भगवान के जो कहानिया है उनका स्रवन करेंगे और जिन लोगों ने उन कथाओं का अनुसरान किया है अपने जिन्दगी में अपने आभी गुरुस है उनको भी मैं देखता हो गुरुत को तो मुझे लगता यह यह भी साधारन नॉर्मल इंसान थे मेरे जिससे बट अभी वो साधारन ईंसान नहीं वह उपर स्थर्व में पहुँच गया अध्यात्म में बहुत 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 तरफी किया है 2 कर सकते मैं कि नहीं कर सकता हूं तो वह कर Śकते तो मैं भी कर Śकते है तो उन लोगों से मिल के हमें भो प्रेहाय मा तो फिर हम अपने जीवन को सुधार सकते तो यह कहने का मेरा उद्देश्श तरह इस वीडियो में कि अच्छे लोगों के साथ रहे अच्छा अर्था जो धरम को फॉलो करते ना उन लोग के साथ रहिए और भगवान की कथाओं का श्रवन कीजिए घर में अपनी मम ममी पापा जितने आपके बेटे आपके पती पतनी सब के साथ उन सब कथाओं के बार में टाइम नहीं लगेगा ठीक है तो यह बोलना था मुझे तो अगर आप नय है इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको एक कंसल्टेशन चाहिए तो फिर से मेरे वेब साइट पर जा सकते हैं उसका जो लिंक है वो डेस्क्रिप्शन में दिया हुए झाल